Hlw friends, कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? ये वीडियो फ्रेंड्स एनर्जी वीडियो रहने वाला है, ठीक है? कुछ डाउनलोड्स हैं उससे रिलेटेड, ठीक है? देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से कहती हूँ कि लाइट फील करिए आप लोग, ठीक है? पॉजिटिव रहिए, हैप्पी रहिए, खुश रहिए। इसके कुछ रीज़न्स हैं, आपको पता है। हम कोई भी चीज़ मैनिफेस्ट करते हैं, कोई भी चीज़ हो वो, या फिर हम कोई अफर्मेशंस लिखते हैं, तो मैनिफेस्ट करना और अफर्मेशंस लिखना दोनों ही वे में कुछ चीज़ें होती हैं। अगर आप अफर्मेशंस लिखते हैं तो भी आपको लिखकर उस चीज़ को भूल जाना होता है, अपने दिमाग और अपने जहन में वो चीज़ नहीं रखनी होती है, क्योंकि वो जब आप अफर्मेशंस या मैनिफेस्ट करते हैं कोई भी चीज़ तो आपको यही करना होता है, ठीक है। मेडिटेशन करते हैं तो भी आपको यही करना होता है। हर वक्त हम ना भगवान के पास ना जब जाते हैं या उनसे जुड़ते हैं या कनेक्ट होते हैं तो मांगना नहीं होता है, ठीक है। कभी-कभी भगवान के पास भगवान के लिए भी जाना चाहिए, ठीक है। क्या आ, हमें उनसे कुछ नहीं चाहिए। आपको पता है जिस आ, किस किस व्यक्ति की आ, जो ड्रीम्स हैं या जो भी चीज़ें हैं वो मैनिफेस्ट कैसे होती हैं। मैनिफेस्ट अगर कोई कर पा रहा है, किसी की लाइफ बहुत स्मूथ चल रही है, जैसे वो चैनलाइज कर रहा है उसकी लाइफ वैसे चल रही है, तो इसका एक रीज़न होता है। उसका रीज़न ये होता है कि रियलिटी में अगर उसके भीतर देखा जाए तो वो शून्य है, उसे कुछ किसी से नहीं चाहिए, किसी से भी, और इवन किसी से क्या, उसको कुछ चाहिए ही नहीं। आप मानते हैं इस चीज़ को, उसे कुछ चाहिए नहीं। एक्चुअल में वो वैसा हो जाता है जैसे उसके ईष्ट हैं, जिन्हें वो मानता है, जिनको वो पूजता है, जिनको अपना आराध्य मानता है वो, ठीक है, वो बिल्कुल उनके जैसा हो जाता है। जैसे अगर आ, मैं एग्जांपल अपना ही दूं या आप में से किसी का ही दूं, बहुत से लोग शिव को मानते हैं, बहुत से लोग कृष्ण को मानते हैं। जो शिव को मानेगा वो शिव जैसा हो जाएगा। शिव कैसे हैं? शिव आ, सब चीज़ों में लिप्त नहीं रहते, ठीक है, वो सब चीज़ों में होकर भी सबसे निर्लिप्त हैं। जो हैं वो सब चीज़ों के बीच रहकर भी निर्लिप्त हैं उनसे, और यही जो उनकी खासियत है, ये उनकी खासियत जो है वो ही उनको शिव बनाती है, भोले बनाती है, भोले शंकर बनाती है, ठीक है, नीलकंठ बनाती है। क्योंकि आपको पता है कीचड़ में ही कमल क्यों खिलता है, पानी में क्यों नहीं खिलता?
और आपने देखा होगा कि जितने भी भगवान हैं जो, वो सबके पास मोस्टली कमल या फिर कमल के, कमल उनकी, कमल पे वो विराजमान होंगे या कमल उनके हाथ में होगा। इस तरीके से ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ये चीज़ इसलिए हो रही है फ्रेंड्स क्योंकि कमल अपने आप में, क्योंकि फ्रेंड्स कमल अपने आप में एक आ, मिसाल है, एक उदाहरण कह सकते हैं आप, जिससे कि जो कीचड़ में खिला है और उसके बाद भी एक कीचड़ की छींटा भी उसके ऊपर नहीं होता है। वो किस तरीके से अपना पूरा की पूरा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट करता है, ठीक है। यही चीज़ हम लोगों को करनी होती है किसी भी स्पिरिचुअल जर्नी में आने के बाद, चाहे वो स्टार सीड्स की जर्नी हो या twin flames की जर्नी हो या किसी की भी जर्नी हो, इवन नॉर्मल सोल्स की भी जर्नी हो या रेगुलर सोल्स जो भी जिसकी भी जर्नी हो, उसको यही करना होता है कि ये जो दुनिया है, ये जो अर्थ है, ये माया है, राइट। और इस माया के बीच रहकर भी इस माया से निर्लिप्त रहना, उसमें लिप्त होकर के नहीं रहना, ठीक है। आप में से आ, आप आ, मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। हंड्रेड परसेंट लोग हैं, ड्रीम्स सब देखते हैं, सबको ड्रीम्स देखना पसंद है, बट ड्रीम्स सबके सब सक्सेसफुल नहीं होते, ठीक है। या फिर जो लोग मैनिफेस्ट कर पाते हैं अब अपनी चीज़ें, क्या वो हमेशा से मैनिफेस्ट कर पाते थे? बिल्कुल नहीं। कुछ लेसन्स लिए उन्होंने अपनी लाइफ में, कुछ सीखा अपनी लाइफ में, कुछ चीज़ें पाई उन्होंने अपनी लाइफ में, देन आज वो आ, अपनी लाइफ को अपने हिसाब से चैनलाइज कर पाते हैं। आपको पता है ये जर्नी आपको आ, उसी शून्यता से जोड़ने जोड़ना चाहती है। अगर आप अपने अंदर काफ़ी कुछ भरे रहेंगे, इच्छाएं रहेंगी, इश्यूज़ रहेंगे, लोगों के साथ आपके प्रॉब्लम्स रहेंगे, हमेशा इश्यूज़ क्रिएट करना, एंगर का इशू, नीड नीडीनेस का इशू, अटैचमेंट अटैचमेंट और ये सब, मतलब सब चीज़ें जो होती हैं ना, जो थ्री डी के लोग जिन चीज़ों से ऑपरेट करते हैं, है ना, जेलेसी, ये वो, है ना, घृणा, मतलब ईर्ष्या करना, घृणा करना या ज़्यादा ही लगाव किसी से दिखाना, ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना, थ्री डी की प्रॉब्लम्स होती हैं। प्रॉब्लम नहीं कहूँगी एक्चुअल में, थ्री डी के आ, कुछ तरीके होते हैं कि जो माया है वो इसी तरीके से वर्क करती है। ये माया का यही तरीका है कि वो आपको अपने इस आ, इन सभी रूपों में फंसा करके रखती है, ठीक है। लालच, लोभ, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना, उन सब में फंसा करके रखती है। और मोस्टली लोगों के साथ यही होता है जीवन में कि अगर वो स्पिरिचुअल पाथ पे आ भी जाएं, ठीक है, तो वो इससे बच नहीं पाते थ्री डी के इफ़ेक्ट से, वो वापस से उसी में चले जाते हैं। ये गलतियाँ जो हैं वो 88% लोग करते हैं, ठीक है, जिसमें से केवल और केवल 12% या फिर 12% से कम ही लोग ऐसे होते हैं जो स्पिरिचुअल अपना थ्री डी और फाइव डी को मेंटेन कर पाते हैं, ठीक है। और उनसे भी कम वो लोग होते हैं जो प्रॉपरली रियल सरेंडर का अर्थ समझ पाते हैं, ठीक है, मुक्ति का अर्थ समझ पाते हैं, ये समझ पाते हैं कि शून्यता क्या है, ठीक है, शून्यता क्या है। एक्चुअल में शिव को पा ही वो सकता है <laughs> जो शून्य को समझता हो, शून्यता को समझता हो। जो शक्ति है, शक्ति जो पावर है, वो शक्ति अपने भीतर वो बहुत सारी चीज़ें इस तरीके की अपने साथ रखते हैं, अपने भीतर रखती हैं, जिनकी इस अर्थ पे सरवाइव करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी, राइट। बट इसका मतलब ये नहीं कि शक्ति हमेशा महाकाली के रूप में ही रहती हैं, हमेशा ही एंगर के साथ ही वो आपको दिखाई देंगी या इसी रूप में आपको दिखाई देंगी। कभी आपने देखा है किसी आ, किसी भी गॉड के रूप में कि वो किसी न किसी इशू से ऑपरेट कर रहे हैं आपकी तरह? हमेशा सैड रह रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ में सैडनेस ढूंढ रहे हैं? जी नहीं। अगर आप अगर सीरियल्स भी देखते होंगे गॉड के या गॉड से रिलेटेड या universe से रिलेटेड, तो आप पाते होंगे वो अगर कोई भी इशू होता है तो पॉजिटिविटी के वे में जा कर के कुछ हल या सॉल्यूशंस ढूंढते हैं, राइट। ना कि उसको अब उस नेगेटिविटी को, उस प्रॉब्लम को, उस इशू को, मैं नेगेटिविटी जो वर्ड यूज़ करती हूँ वो प्रॉब्लम और इशू के लिए भी करती हूँ, ठीक है। तो उस नेगेटिविटी और उस इशू को अपने ऊपर हावी कर लेना, इस तरीके से लाइफ नहीं चलती है, ठीक है। समझना होता है स्पिरिचुअलिटी क्या है। आप आ, मंदिर में जाते हो और हर वक्त केवल आ, मांगने की ही इच्छा रखते हो, चाहे आप मुंह से मांगे या मन से मांगे, ठीक है, पर मांग मांगने के ही लिए ईश्वर के सामने जाते हो और आप समझते हो कि आप रियल सरेंडर में हो, आप यूनिवर्सल फ्लो में हो। आपको एक चीज़ मैं बताना चाहती हूँ फ्रेंड, सभी डीएफ्स, ये डीएफ्स के लिए भी है, जितने भी आ, लोग जिस भी स्पिरिचुअल जर्नी में हैं उन सब के लिए, डीएफ डीएम सब के लिए है ये, ठीक है। आ, जो भी स्पिरिचुअल पाथ हो आपका या फिर सोल्स हो, ये मैसेज जो है अर्जेंट मैसेज वो सबके लिए है। एक्चुअल में फ्रेंड्स जो शून्यता है उसमें इतनी पावर है, इतनी शक्ति है पा वही सकता है जिसके भीतर ना पाने की इच्छा हो, जिसको कुछ भी नहीं चाहिए, ना ही चाहिए और ना वो उम्मीद करता है, ना वो कोई ऐसी इच्छा पालता है, उसको कुछ भी नहीं चाहिए। अपने उसको बस ये है कि सब जगह शांति हो, सुकून हो, जो वो भीतर अनुभव करता है वो बाहर भी वही सब लोगों से लोगों को दे पाए, लोगों से जुड़ पाए, ठीक है, वही लोगों में बांट पाए। उसको जो है वो वो भी बांटना चाहता है। पहले तो वो कुछ चाहता नहीं है, लेकिन अगर उसके पास जो कुछ थोड़ा बहुत भी है, वो चाहता है कि वो वो भी बांट पाए, चाहे जैसे भी हो, जिस भी स्तर से हो, वो वो भी दे पाए। जो सहेजने और समेटने की आदत होती है, हर चीज़ को कलेक्ट करने की आदत होती है, वो थ्री डी पर्सन्स की आदत होती है। थ्री डी ऑपरेट जो थ्री डी से ऑपरेट करते हैं उन लोगों की आदत होती है वो, कि इसको भी रख लूँ मैं, इस रिश्ते को भी संभाल लूँ, इस पर्सन को भी अपने पास कंट्रोल करके रखूँ, या अपने आ, कोई भी हो सकता है, मैं स्पेशली ट्विन को नहीं कह रही, मैं ट्विन भी हो सकता है या कोई भी हो सकता है कि उसको अपने पास रखे रहूँ, बांध के रखे रहूँ। जो बांधने वाली आदत होती है ना फ्रेंड्स, ये आ, आपको एक बात बताऊँ, जब भी आप किसी को बांधने चलेंगे, भी आप बांधने चलेंगे किसी को, तो वो रन करेगी चीज़, चाहे वो कोई रिश्ता हो, चाहे वो कोई चीज़ हो, ठीक है। यही होता है, यही माया है। आपको आ, आपको पता है आप कोई भी चीज़ अपने पास क्यों नहीं रख पाते, आप अपने पास कोई चीज़ इसलिए नहीं रख पाते क्योंकि आप हमेशा इच्छाओं के समंदर में ही गोते खाते रहते हैं। आपके भीतर यही चलता रहता है, मुझे ये भी मिल जाए, मुझे ये भी मिल जाए, मेरे पास ये होना चाहिए, मेरे पास पैसा होना चाहिए, अच्छी गाड़ी होनी चाहिए, अच्छा घर होना चाहिए, अच्छे अच्छे रिश्ते होने चाहिए, बहुत कुछ होना चाहिए। आपको पता है जो सुख होता है ना, सुख देखने की दृष्टि होती है। सुख अपने आप में कोई कुछ नहीं होता, ना दुख अपने आप में कुछ होता है, वो दृष्टि होती है। अगर आप आ, की आपकी दृष्टि में वो समता है, वो सम दृष्टि है जो वो समान रूप से देख पाए, बैलेंस रूप से देख पाए, तो उस दुख में भी आपको सुख नज़र आएगा और उस सुख में भी आपको दुख नज़र आएगा। सुख दुख कुछ भी नहीं है अपने आप में, सच कहूँ तो। जिन लोगों को आप गलत समझते हैं, अगर उनकी अच्छाइयों को आपकी नज़र अच्छी है तो आप उनकी अच्छाइयों को देखेंगे, और अगर आपकी आपकी नज़र ही ऐसी है, आपके भीतर ही काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं, तो आप उन्हीं इश्यूज़ को सामने वाले को मिरर करके देखेंगे कि अगर आप में ट्रस्ट इशू है तो आप सोचेंगे कि सामने वाले मेरे को डिच ना कर दे, ये ट्रस्ट ना तोड़ दे, ये चीज़ ना हो जाए, वो चीज़ ना हो, या आपके साथ पहले किसी ने इशू कोई ट्रस्ट ब्रेक किया होगा तो भी आप यही चीज़ करके देखेंगे। तो ये आपके इश्यूज़ हैं, वो सामने वाले के इश्यूज़ हो सकता है ना हो, ठीक है। तो इस चीज़ को भी हमको समझना पड़ता है, ठीक है। थ्री डी में बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है, फाइव डी थ्री डी को।
और इस शून्यता, अगर आपके भीतर शून्यता नहीं है तो मैनिफेस्टिंग पावर जो होती है या विलिंग पावर जो होती है या जो आ, आप लोग मुझसे कहते हैं कि आ, ये कैसे करते हैं, ऐसा कैसे हो जाता है, ऐसे कैसे पता चलता है। फ्रेंड्स ये कुछ पता नहीं चलता, मैं कुछ भी नहीं कर पाती हूँ ना, जितने भी गाइड्स हैं वो कुछ कर पाते हैं। वो एक्चुअल में universe हमसे कराते हैं, हमारे ज़रिए कराते हैं, बाकी हम कुछ भी नहीं करते, हम अपने आप में कुछ भी नहीं हैं, आप ही के जैसे हैं, आप ही के बीच के हैं। ये है बस वो शून्यता लाना आपके भीतर बहुत ज़रूरी है। कीचड़ में कमल की तरह रहना सीखिए। कीचड़ में कमल रहता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो कमल उस कीचड़ से जंग छेड़ देता है कि नहीं तुम कीचड़ हो, मैं तुम्हारे आ, मतलब मैं ऐसे कैसे उग सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, ऐसे कर सकता हूँ, ऐसे कर सकता हूँ। उसी तरीके से ना आप अपने कार्मिक से डिटैच हुए ज़रूर हैं, बट आप उनसे कट ऐसे नहीं हुए कि आपने रिश्ते ख़त्म कर दिए, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया, मिसबिहेव करें उनके साथ आप। वो जो कार्मिक्स हैं वो आपके एज अ टीचर होते हैं, वो टीचर होते हैं आपको। आप आज जो भी हैं वो उन कार्मिक्स की वजह से ही हैं। आप अपनी फैमिली या फ्रेंड्स की वजह से ही हैं यहाँ तक पहुँचे, उन सबकी हेल्प लगी होती है यहाँ तक पहुँचाने में, उन सब सोल्स का हाथ होता है। अब आप यहाँ आकर के अब अपने आप में सोचें कि नहीं आप जो है वो अपने कारण ही है, तो ये भी गलत है। आप अपने आप में कुछ भी नहीं है, हम अपने आप में कुछ भी नहीं है, हम जो भी हैं सबका मिला जुला योगदान है, ठीक है। सबने हमको बहुत कुछ सिखाया है, तब आज हम ऐसे हैं, बेस्ट वर्जन बन पाए हैं अपना। शुक्रिया करिए उन लोगों का, अगर वो ना होते तो आप आज ऐसे ना होते, ठीक है। शून्यता को पहचानिए। जो व्यक्ति की इच्छा या चाहत या जो भी चीज़ें हैं सब आ, सब समाप्त हो जाती हैं, वो व्यक्ति रियल सरेंडर में होता है। वो ये नहीं सोचता कि हमारे डीएम ऐसा कर रहे होंगे, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, ये क्यों किया, वो क्यों किया। सवाल कम हो जाते हैं उसके, वो शांत हो जाता है। हाँ, वो व्यक्ति अपने आप में कंप्लीट हो जाता है, उसे किसी की नीड नहीं होती, उसे किसी से कोई इच्छा या फिर कोई भेदभाव नहीं होता, किसी भी तरीके की परेशानी नहीं होती किसी से। वो सबके साथ सम होता है और उसका व्यवहार भी बहुत बदल जाता है। वो अपने आप में नया इंसान होता है, ठीक है। वैसे बनना है, वहाँ तक पहुँचना है। जो अपने ईस्ट की तरह ही हो जाता है, वो ईस्ट से अलग नहीं होता अपने।
ठीक है, वो सब चीज़ में बनता नहीं है, वो मुक्त होता है, एकदम परिंदा होता है। आप लोग कहते हैं ना फैदर दिखता है आपको और आपको एंजल्स गाइड करते हैं नंबर्स के ज़रिए, बटरफ्लाइज दिखती हैं, ये सब चीज़ें होती हैं आपके साथ। ठीक है, ये सब इसलिए होता है फ्रेंड्स क्योंकि universe आपको अपने से जोड़ना चाहते हैं, बट आप कहाँ जाना चाहते हैं? आप अपना डगर, अपना रास्ता अगर बदल लेते हैं तो फिर आ, ये आपकी अपनी चॉइस होती है। ये ही होता है कर्मा हमारा। लेफ़्ट और राइट दो वे होते हैं, आप कौन सा चुनते हैं ये आपकी मर्ज़ी है फ्रेंड्स। था एनर्जी वीडियो फ्रेंड्स, ध्यान रखिए आप लोग अपना, खुश रहिए, टेक केयर फ्रेंड्स, मिलते हैं, हैप्पी रहिए।